ब्लड प्रेशर की जो बीमारी है ना, वो आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो चुकी है। काफ़ी लोग जो है वो एवरीडे मेडिसिन ले रहे हैं ताकि जो ब्लड प्रेशर है ना वो कंट्रोल में रहे। तो पांच ऐसे सिंपल स्टेप्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ जिससे आप घर पे भी काफ़ी हद तक ब्लड प्रेशर जो है वो कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपको मेडिसिन लेना बंद करना चाहिए, लेकिन आप खुद से भी काफ़ी हद तक जो है उसे कंट्रोल में कर सकते हो। तो उसी पांच स्टेप्स पे आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। सबसे पहला स्टेप है सॉल्ट। अब जब high blood pressure की बीमारी होती है ना, तो सबसे ख़तरनाक चीज़ होती है सॉल्ट। अब जो सॉल्ट हम खाते हैं ना, वो सबसे पहले गलत होता है, क्योंकि हम जो सॉल्ट कंज्यूम करते हैं ना उसमें सिर्फ और सिर्फ होता है sodium. हमें पोटाशियम जो है वो मिलता ही नहीं है, क्योंकि ये सॉल्ट गलत है। तो आपके लिए कौन सा सॉल्ट सही होगा उस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है, जिसकी लिंक आपको यहाँ पे आई बटन में भी मिल जाएगी। उसी के साथ साथ आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन एरिया में मिलेगी, वहाँ से भी वो वीडियो को देख सकते हो। पहले समझ लो कौन सा नमक आपके लिए सही है और सही नमक चुनो। मैं आपको सजेस्ट करूँगा हिमालयन सॉल्ट जो है उसे आप चूज़ कर सकते हो, वो आपके लिए सही ऑप्शन होगा। लेकिन फिर भी एक बार आई बटन पे जाके ये वीडियो के बाद सॉल्ट के जो डिटेल वीडियो है ना वो ज़रूर से देख लेना, ताकि आपको पता चले कि कौन से सॉल्ट में एग्जैक्टली होता क्या है। सेकंड स्टेप, प्रोसेस्ड फूड जो है, पैकेज फूड है, फास्ट फूड है, वो आपको अवॉइड करना चाहिए। कोई भी हेल्थी हैबिट के लिए ये मैंडेटरी स्टेप होता है कि पैक्ड फूड, प्रोसेस्ड फूड और फास्ट फूड जो है वो हम अवॉइड करें। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको हंड्रेड परसेंट अवॉइड कर देना है। अगर आप मान लीजिए वीक में तीन बार कंज्यूम कर रहे हो तो एटलीस्ट कट डाउन करके वन टाइम कर दो, ताकि थोड़ा इम्पैक्ट उस पर ज़रूर से देखने को मिले। थर्ड स्टेप जो है वो है पिकल एंड पापड़। एक और चीज़ भी यहाँ पे है पिकल एंड पापड़। जब इंडिया के पिकल्स एंड पापड़्स हैं ना, उसके अंदर काफ़ी अच्छे बैक्टीरिया होते हैं जो आपके ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो पिकल एंड पापड़ का रेगुलर कंजम्पशन आप करते रहो, वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। नेक्स्ट जो है वो डेफिनेटली स्लीप है। स्लीप जो है वो काफ़ी हद तक आपकी ज़्यादा होनी ही चाहिए। अगर आपकी स्लीप ख़राब है तो उससे जुड़े हुए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको होंगे और अल्टीमेटली जो है वो उस, उसको ले जाएगा आपके ब्लड प्रेशर तक। तो आपका ब्लड प्रेशर जो है वो आप कंट्रोल नहीं कर पाओगे। और लास्ट स्टेप, स्टेप जो है ना वो सबसे आसान है और सबसे मुश्किल भी है, एक्सरसाइज। यहाँ पे एक्सरसाइज में मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप जाओ जिम में, आप जाओ एरोबिक्स करने के लिए, आप जाओ जुम्बा क्लास के लिए, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। सिंपल हॉलिस्टिक एक्सरसाइज करो जिसमें आप कर सकते हो वॉकिंग, आप कर सकते हो रनिंग। आप वो भी नहीं करना चाहते हो तो आप योगा कर लो, कोई भी एक्सरसाइज कर लो, हॉलिस्टिक एक्सरसाइज करो। जिम में जाने की, एरोबिक सेंटर जाने की ज़रूरत जो है वो नहीं है। तो ये पांच आसान स्टेप्स पे आप अगर आप फोकस करोगे तो आप घर पे आपका ब्लड प्रेशर जो है वो कंट्रोल कर सकते हो। अगेन मैं एक चीज़ आपको रिपीट करना चाहता हूँ, मैं आपको नहीं कह रहा हूँ आप मेडिसिन छोड़ दो। इवन दो आपको लगता है कि आपने कंट्रोल कर लिया है, आप डॉक्टर को कंसल्ट करो। अगर आपको डॉक्टर कहता है हाँ अब आप छोड़ सकते हो तो जाओ उसके लिए, लेकिन ये फाइव स्टेप्स फॉलो करने के बाद इमीडिएटली मेडिसिन को मत छोड़ो। कंसल्ट योर डॉक्टर फर्स्ट। अगर आपको लग रहा है कि नहीं आप इजीली कर पा रहे हो तो। आशा रख-, आशा रखता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यहाँ तक वीडियो को देखा है तो एक लाइक का बटन तो बनता है, लाइक कर दो, वीडियो को कर दो शेयर ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पांच स्टेप्स जो है वो पहुँच पाए। सब्सक्राइब कर दो नए हो और बेल आइकन को भी हिट कर दो ताकि आप कोई भी अपडेट जो है वो मिस ना करो। अगले वीडियो से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।